नमस्ते साथियों, आइए आज के इस कालखंड में हाथ से टाइप की गई जानकारी का PDF किस तरह से तैयार करें। पिछले कालखंड में मैंने बताने का प्रयास किया था कि किसी डॉक्यूमेंट्स या किसी भी खींची गई फ़ोटो का PDF कैसे तैयार करें और कोई इमेज का अगर PDF तैयार कर रहे हैं तो किस एप्लीकेशन के माध्यम से तैयार करेंगे, इसके बारे में बताने का प्रयास किया था। आप चाहें तो उस वीडियो को इस वीडियो के अंत में देख सकते हैं। साथियों, इस कालखंड में हम अपने मोबाइल फ़ोन पर या कहीं पर भी यदि हमने हाथ से टाइप किया है जानकारी को और फिर उस जानकारी का हम PDF तैयार करना चाहते हैं और कहीं पोस्ट करना चाहते हैं तो किस तरह से PDF तैयार करेंगे इस बारे में बताने का प्रयास करूंगा। देखिएगा, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं application PDF creator left side में, और साथियों यह जो PDF क्रिएटर है इसे आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। किंतु साथियों एक बात का ध्यान रखना है कि जब आप गूगल प्ले स्टोर ओपन करते हैं और PDF क्रिएटर को सर्च करते हैं तो बहुत सारी एप्लीकेशन आपको देखने को मिलती हैं। साथियों, हाथ से टाइप की गई जानकारी का PDF किस तरह से तैयार करें, इस हेतु जो महत्वपूर्ण एप्लीकेशन है उसके बारे में बताना चाहता हूं। सबसे पहले मैं गूगल प्ले स्टोर को ओपन करूंगा। मैंने ओपन किया और ओपन करने के पश्चात साथियों आपको सर्च एड्रेस बार पर टाइप करना है PDF क्रिएटर। यदि आपने पहले भी PDF क्रिएटर सर्च किया है तो यहाँ पर सर्च लिस्ट में आ जाएगा। मैंने पहले भी PDF क्रिएटर सर्च किया है तो यहाँ पर आप देख रहे हैं PDF क्रिएटर, इस पर मैं क्लिक करूँगा और देखिएगा यहाँ पर क्लिक करने के पश्चात बहुत सारे PDF क्रिएटर एप्लीकेशन आ चुके हैं। अब यहाँ पर आप भ्रमित हो सकते हैं। तो साथियों, हाथ से टाइप की गई जानकारी का PDF तैयार करने के लिए जिस एप्लीकेशन का उपयोग करना है, आप यहाँ पर देख रहे हैं थर्ड नंबर पर PDF क्रिएटर, ठीक है। और साथियों नीचे आप देख पा रहे हैं डीबीडी सॉफ्ट। तो इस एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल करना होगा, चूँकि मैंने पहले ही इंस्टॉल कर लिया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, पहले भी आपने देखा है होम स्क्रीन पर। तो हम बैक चलते हैं साथियों, और बैक आने के पश्चात आप देख पा रहे हैं यहाँ पर PDF क्रिएटर। तो इस एप्लीकेशन को मैं ओपन करता हूँ। ओपन करने के पश्चात इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। हो सकता है यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट भी आपको दिखाई दे, ठीक है। तो साथियों इस PDF क्रिएटर के माध्यम से किसी लिखित जानकारी का PDF किस तरह से तैयार करेंगे, इसकी सारी जानकारी मैं आपको बताने जा रहा हूं। तो देखिएगा नीचे आप सर्कल में प्लस का निशान देख रहे हैं, ठीक है। इस पर मैं करूंगा क्लिक, और क्लिक करने के पश्चात यहाँ देखिएगा एक पॉपअप विंडो आया है कि न्यू PDF फाइल और लिखा हुआ है स्टैंडर्ड PDF। तो यहाँ पर PDF के ऑप्शन दिए गए हैं, standard PDF, image to PDF, web to PDF, PDF form, C V resume E T C, है ना, ई टी, ये दिया हुआ है साथियों। तो यहाँ पर हम स्टैंडर्ड पीडीएफ में ही किसी लिखित जानकारी का पीडीएफ तैयार करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, जिस जानकारी का भी आप पीडीएफ तैयार कर रहे हैं उसका नाम लिखना होगा, अर्थात फाइल का नाम लिखना होगा। तो फाइल नेम यहाँ लिखा हुआ है, यहाँ पर क्लिक करेंगे और आप चाहें तो फाइल का नाम Hindi, अंग्रेजी जिसमें लिखना चाहें आप लिख सकते हैं। चलिए मैं अंग्रेजी में आपको लिखकर बताता हूँ। जनरल नॉलेज, मान लिया मैंने एक फाइल बनाया general knowledge, G E N E R A L general K N O W general knowledge. और आप चाहें तो साथ ही Hindi में लिख सकते हैं, हम लिख देंगे यहाँ सामान्य ज्ञान, ठीक है। देखिएगा ये मैंने सामान्य और ज्ञान, ये ज्ञान लिख दिया हमने, ठीक है। और नीचे आप देख पा रहे हैं कैंसिल और ओके, तो ओके पर हम क्लिक कर देंगे तो हमारी फाइल तैयार हो जाएगी। अब जो जिस नाम से हमने फाइल तैयार की है उसी से संबंधित पीडीएफ तैयार होगा। तो आप ये देख पा रहे हैं नया इंटरफेस और यहाँ बहुत सारे ऑप्शन हैं, ठीक है। और साथियों धीरे धीरे करके इन सारे ऑप्शंस का आप प्रयोग करना सीख जाएंगे। मैं केवल आपको बहुत संक्षेप में पीडीएफ किस तरह से तैयार करना है इसके बारे में जानकारी दूंगा। तो आपको क्या करना है, सबसे ऊपर यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के पश्चात जानकारी को आप यहाँ सीधे टाइप कर सकते हैं और सारी जानकारी को टाइप करने के पश्चात उसका पीडीएफ तैयार कर सकते हैं। दूसरा तरीका साथियों यदि ये भी है कि आप यदि नोटपैड या कीप नोट या किसी ऐसे एप्लीकेशन का प्रयोग करते हैं जहां आप कोई चीज़ टाइप कर सकते हैं, तो वहां से टाइप की गई सामग्री को कॉपी करके यहां पर ला करके पेस्ट कर सकते हैं और सीधे पीडीएफ बना बनाना प्रारंभ कर सकते हैं। तो साथियों मैंने कीप नोट जिसका कि मैं प्रयोग करता हूं उसमें सामान्य ज्ञान से संबंधित कुछ जानकारी टाइप करके रखी है। बैक चलते हैं हम। तो साथियों आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कीप नोट्स का ऑप्शन, और कुछ लोग नोटपैड का भी प्रयोग करते हैं, ठीक है। आप जिसका भी प्रयोग करते हो, जहाँ भी जानकारी टाइप करते हो तो उसका प्रयोग कीजिएगा। तो चलिए मैं कीप नोट्स को ओपन करता हूँ। ओपन करने के पश्चात आप देख पा रहे हैं बहुत सारी जानकारी मैंने टाइप करके रखी है। यहाँ पहले ऑप्शन है स्थल मंडल, स्थल एवं स्थलाकृतियाँ, ठीक है। इससे संबंधित जो सामान्य ज्ञान की जानकारी है, यहाँ पर मैं कुछ जानकारी को कॉपी करता हूँ, ठीक है। ये देखिए मैं पहले सेलेक्ट कर लेता हूँ। जितनी जानकारी आप सेलेक्ट करेंगे उतने का ही पीडीएफ बना पाएंगे, या आप जितनी जानकारी का पीडीएफ बनाना चाहते हैं उतनी ही जानकारी को सेलेक्ट कीजिएगा। देखिएगा मैं यहाँ पर जानकारी को सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। उदाहरण के लिए मैंने इतनी ही जानकारी को सेलेक्ट कर लिया और इसको मैं कर लेता हूँ कॉपी, और कॉपी करने के पश्चात हम बैक हो जाते हैं।
देखिए साथियों मैं बैक होता हूँ और देखिएगा इस ऑप्शन पर आ गए, यानी पुनः हम पीडीएफ क्रिएटर पर आ चुके हैं। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ ऊपर, यहाँ पर थोड़ा प्रेस कीजिएगा और यहाँ पेस्ट का ऑप्शन आ चुका है, क्लिक कीजिएगा पेस्ट पर, तो यहाँ पर जो सारी जानकारी अपने आपने कॉपी करके यहाँ पेस्ट की है वो सारी जानकारी यहाँ आ चुकी है। ठीक है, हम थोड़ा ऊपर चले जाते हैं, सबसे ऊपर देखिएगा यहाँ पर। ठीक है, ये अब आपको क्या करना होगा, अगर लंबी चौड़ी जानकारी है तो उसके पेज बनाने होंगे। तो साथियों पेज बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, थोड़ा ऊपर स्क्रॉल करें। ठीक है, ये देखिएगा मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ और देखिएगा यहाँ पर एक ऑप्शन आ चुका है move text to next page, इस पर आप क्लिक कीजिएगा। अब हम नेक्स्ट पेज पर पहुंच चुके हैं, फिर और स्क्रॉल अप करेंगे, ऊपर बढ़ाएंगे और फिर देखिएगा दूसरा पेज बनाने के लिए move text to next page. ठीक है, इस पर क्लिक करेंगे, फिर हम और स्क्रॉल अप करेंगे साथियों और देखिएगा फिर से ऑप्शन आ चुका है move text to next page. यदि लंबी चौड़ी जानकारी आपने टाइप करके रखी है तो उसके लिए आपको पेज बनाने होंगे और ऊपर स्क्रॉल करते रहिए, पेज बनते रहेंगे। Move text to next page ऐसा करते रहिए। ठीक है, अब देखिएगा यहाँ पर, और यहाँ पर फिर देखिएगा move text to next page ये, और साथियों ये लगभग पूरे जो पेज हैं वो तैयार हो चुके हैं। ठीक है, अब ये सारे जो पेज हैं हमने तैयार कर लिए हैं और अब आपको क्या करना है, आपको ऊपर देख पा रहे हैं यहाँ पर आई का बटन दिया हुआ है, उसके साइड में ये पीडीएफ का बटन दिया गया है। और देखिएगा मैं आपको पेज के बारे में बताना चाहता हूँ, थोड़ा इधर स्क्रॉल हम करते हैं, देखिएगा ये ये पेज तैयार हो चुके हैं। ये देखिएगा ये पहला पेज, ये दूसरा पेज, ये तीसरा पेज, ये चौथा पेज, ये पांचवा पेज, ठीक है, ये छठवां पेज। तो इस तरह छः पेज तैयार हो चुके हैं। अब आपको क्या करना है साथियों, आपको इस आई के बटन पर क्लिक करना जो कि ऊपर दिखाया गया है। आप देखिएगा इस तरह आई के बटन पर क्लिक करेंगे तो सारे पेज आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। ठीक है, ये देखिएगा ये ये सारे पेज दिखाई दे रहे हैं, है ना जी, इस तरह से। और आई के बटन पर क्लिक करने के पश्चात ये पेज आ गए हैं और ऊपर देखिएगा पीडीएफ का ऑप्शन दिया गया है, यानी पीडीएफ बनाएं का ऑप्शन दिया गया है, इस पर आप क्लिक करेंगे। देखिएगा मैं क्लिक करता हूं तो देखिएगा ये पीडीएफ तैयार होकर यहाँ आ चुका है ऑप्शन, इस पर क्लिक कीजिएगा तो ये open, share, print, delete, rename का ऑप्शन दिया गया है। आप चाहें तो रीनेम भी कर सकते हैं, ओपन कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। तो साथियों चलिए सबसे पहले इसको हमको क्या करते हैं, शेयर कर लेते हैं और शेयर करने के पश्चात इसको ओपन करेंगे। ठीक है, मैं शेयर कर लेता हूं और शेयर के लिए साथियों यहाँ पर देखिए ऑप्शन आ चुके हैं और ऑप्शन आने के पश्चात आप कहीं पर भी उसे शेयर कर सकते हैं। चलिए मैं शेयर करता हूँ और शेयर करने के पश्चात साथियों देखिएगा ये यहाँ पर शेयर हो चुका है और शेयर होने के पश्चात हम इसको अब ओपन कर सकते हैं। ठीक है, ये देखिएगा ओपन किया हमने, ये पीडीएफ बनकर तैयार हो गया। ये पहला पेज, ये दूसरा पेज, ये तीसरा पेज, ये चौथा पेज और ये पांचवा पेज। तो इस तरह साथियों लिखित जानकारी का पीडीएफ बड़ी आसानी के साथ में, जैसा कि मैंने आपको एप्लीकेशन बताया, ठीक है, उस एप्लीकेशन के माध्यम से कर सकते हैं। साथियों हम वापस चलते हैं।
तो साथियों, हम पुनः पीडीएफ क्रिएटर एप्लीकेशन पर आ चुके हैं और देखिएगा इस एप्लीकेशन में और भी बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं। ठीक है, मैं प्लस के चिन्ह पर क्लिक करता हूं और यहाँ पर फाइल नेम लिख देंगे साथियों, मैं कुछ भी लिख देता हूं, ए बी सी, है ना, और ओके कर देते हैं। और इसके पश्चात यहाँ पर पुनः हम जानकारी को पेस्ट कर देते हैं, क्योंकि मैंने पहले से कॉपी करके रखा तो पेस्ट कर दिया। अब साथियों देखिएगा, पुनः पेस्ट करने के पश्चात यहाँ पर आप देख पा रहे हैं बहुत सारे ऑप्शन नीचे दिखाए गए हैं, बोल्ड, इटलाइज्ड, है ना, अंडरलाइन, ये कलर वगैरह सभी सबके ऑप्शन दिए गए हैं। तो इनका भी आप प्रयोग कर सकते हैं, किंतु साथियों इनका यदि आपको प्रयोग करके बताऊंगा तो बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। अतः इस वीडियो को मैं यहीं समाप्त करता हूं। यदि आपको इसके बारे में और भी जानकारी चाहिए, ट्यूटोरियल चाहिए तो आप कमेंट कीजिएगा। मिलेंगे अगले कालखंड में किसी नए प्रकरण, नई जानकारी को लेकर। तब तक के लिए Jai Hind.